Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, कच्चे दूध में बस दो चीज़ मिला के लगा लीजिए तो आपका चेहरा एकदम दूध जैसा गोरा हो जाएगा। दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ एक ऐसा मैजिकल रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जिसके इस्तेमाल से ही आपका चेहरा एकदम दूध जैसा गोरा हो जाएगा, कांच की तरह चमकने लगेगा, स्किन में ग्लो आएगा और आपको पार्लर जाके महँगा ट्रीटमेंट भी करवाना नहीं पड़ेगा। दोस्तों, अगर आपको इस रेमेडी का लाइव रिजल्ट देखना है तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा, क्योंकि वीडियो के एंड में मैंने इसका लाइव रिजल्ट आप सबके साथ शेयर किया है। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना, बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। और मैं मेरे चैनल पे शेयर करती हूँ skin care, hair care and health care related videos. So let's start the video. दोस्तों, कच्चा दूध सदियों से हमारी स्किन को गोरा बनाने का और निखारने का काम कर रहा है। कच्चा दूध में बहुत सारे विटामिन एंड मिनरल्स होते हैं जो कि हमारी स्किन की एजिंग साइन को कंट्रोल करती है, हमारे स्किन में गोरापन लेके आती है, दाग धब्बे को कम करके स्किन को अंदर से निखारती है, ग्लोइंग बनाने का काम करती है। रेगुलर अगर आप अपने चेहरे पे कच्चा दूध का इस्तेमाल करेंगे तो आपका जो चेहरा है वो दिन ब दिन निखरता जाएगा, चेहरा और ज़्यादा soft, smooth, glowing and radiant बन जाएगा। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले एक साफ बोल में दो चम्मच हमें रॉ मिल्क ले लेना है। रॉ मिल्क यानी कि कच्चा दूध। कच्चा दूध में बॉयल्ड मिल्क के मुकाबले बहुत ज़्यादा विटामिन और मिनरल्स होते हैं, तो हमें इस रेमेडी के लिए कच्चा दूध का इस्तेमाल करना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बस दो चीज़ें जो कि हमारे स्किन में निखार लेके आएगा, एजिंग साइन को कंट्रोल करेगा और स्किन को लाइट एंड ब्राइटन बनाएगा। तो पहला जो इंग्रेडिएंट्स है वो है ऐलोवेरा जेल। आपके पास कोई और ब्रांड का ऐलोवेरा जेल है तो आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आपके घर में अगर एलोवेरा का प्लांट है तो उसके जेल को भी निकाल के आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पतंजलि का ऐलोवेरा जेल लिया है। ज़रूरी नहीं है कि यही ब्रांड आप अप्लाई करें, जो आपको सूट करे वो ब्रांड आप ले सकते हैं। ऐलोवेरा जेल में ढेर सारे विटामिन मिनरल्स होते हैं जो हमारे स्किन को अंदर से रिपेयर करता है, दाग धब्बे को कम करता है, सन टैन सनबर्न दूर करने में मदद करता है और स्किन को डीपली नरिश एंड मॉइस्चराइज करता है। ये आपकी स्किन को सॉफ्ट, स्मूथ एंड सपल बनाने का काम करता है। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच ऐलोवेरा जेल इसमें ऐड किया है। अब हमें इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है।
और अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक और चीज़ जो कि है कोकोनट ऑयल। यहाँ पर मैंने एक चम्मच कोकोनट ऑयल ऐड किया है। कोकोनट ऑयल हमारी स्किन से एजिंग साइन को कंट्रोल करती है। हमारे स्किन में जो कोलाजिन होता है उसे कोकोनट ऑयल बूस्ट करता है, जिसकी वजह से आपकी स्किन से फाइन लाइंस, रिंकल्स ख़त्म होते हैं और आपके स्किन में ना एक गजब का ग्लो आता है, स्किन निखरने लगता है इसके इस्तेमाल से। अब इन तीनों चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है तो फिर हमारा रेमेडी बिल्कुल बनके तैयार हो जाएगा। अब मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी कि इसे किस तरह से इस्तेमाल करना है। दोस्तों, इस रेमेडी को आप रात को सोने से पहले इस्तेमाल करेंगे हर रोज़। सबसे पहले अपने फेस को कोई फेस वॉश या फिर माइल्ड क्लेंजर से अच्छी तरह से क्लीन कर लीजिएगा। उसके बाद इसे अपने फेस में अप्लाई कर लीजिएगा। दोस्तों, अब इस रेमेडी को आप अपने चेहरे के ऊपर इस तरह से अप्लाई कीजिएगा और 10 से 15 मिनट तक इसे अच्छी तरह से मसाज कीजिएगा। मसाज करने से हमारे स्किन में ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज होता है, जिसकी वजह से हमारे स्किन में एक ग्लो आता है। इस रेमेडी को इस्तेमाल करने से आपके स्किन में अगर दाग धब्बे हैं तो वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। आपके स्किन में एक ग्लो आएगा, एक चमक आएगा। आपके स्किन में अगर ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है तो वो भी इस मसा इस रेमेडी को इस्तेमाल करने से कम हो जाएगा। ये रेमेडी आपके स्किन में ग्लो लेके आएगा, एक चमक लेके आएगा। आपकी स्किन से दाग धब्बे को दूर करके आपकी स्किन एकदम सॉफ्ट, स्मूथ और सपल बन जाएगा, एकदम कांच की तरह चमकने लगेगा। ये रेमेडी आपकी स्किन से रिंकल्स यानी कि झुर्रियों को ख़त्म करेगा और आपके स्किन में एक अलग सी शाइन लेके आएगा। आपके स्किन की जो एजिंग प्रोसेस है उसे भी ये कंट्रोल करेगा। अब इस तरह से 10 मिनट तक, 10 से 15 मिनट तक अच्छी तरह से मसाज देने के बाद इसे आप छोड़ देंगे और पूरा रात अपने चेहरे पर इस रेमेडी को रहने देंगे। सुबह उठने के बाद कोई भी माइल्ड सा फेस वॉश या क्लेंजर से अपनी स्किन को क्लीन कर लीजिएगा, तो फिर देखना आपकी स्किन एकदम कांच की तरह चमकने लगेगा। स्किन बहुत सॉफ्ट, स्मूथ, सपल हो जाएगा। स्किन पहले से बहुत ज़्यादा फेयर और ब्राइट दिखने लगेगा। और आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा दोस्तों, और देखना इससे आपके स्किन में बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आपको इस रेमेडी से एकदम प्यार सा हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर देना। बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबके साथ पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। और मैं अपने चैनल में शेयर करती हूँ स्किन केयर, हेयर केयर और हेल्थ केयर रिलेटेड वीडियो। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।